भारत में कोरोना बाइरस के मामले बढ़कर एक अजार से ज़्यादा हो गए हैं अब तक 17 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है ऐसे में सरकार को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस मुश्किल वक्त में हर कोई अपने हिसाब से सरकार की मदद कर रहा है ऐसे में भारत की कजारपती भी मदद के लिए सामने आये हैं इन बिजनिसमेन को भी करोना बाइरस और लोगडाउन के चलते काफी नुकसान का सामना करना पड़ा लेकिन इस संकट के समय में वे अपना नुकसान भूल कर सिर्फ भारत सरकार और लोगों के इस महामारी से लड़ने में मदद करने के लिए मैदान में उतर चुके हैं अरबपती मुकेश अंबानी, आनन्द महिंद्रा, अनिल अगरवाल और अन्या ने कोरोना वाइरस का मुकाबला करने का संकल्प लिया है आए जानते हैं भारत की अरबपती इस खायतक वाइरस को जड़ से खत्म करने में कैसे अपना योगदान दे रहे हैं रिलाइंस इंडस्टीज की चेर्मेन मुकेश अंबानी ने इस महामारी से लड़ने के लिए महरास्टर के मुख्यमंतरी रहत कोस में पांच क्रोड रुपे दान किये हैं इसके लाबा रिलाइंस फांडेशन का यहर सरकारी संगठन के साथ विबिन शहरों में लोगों को मुफ्त खाना दे रही है कंपनी ने अपने आग काम करने वाले करमचारियों जिनकी मासी का 31,000 रुपे से कम है उनने इस महीने के दो बार सेल्ट देने को कहा है रिलाइंस ने मुंबई में करोना संकरमित मरीजों के लिए सो बेड का हॉस्पिटल बनाया है रिलाइंस ने ब्रन मुंबई नगर निगम बीमसी के सहयुक से इस हॉस्पिटल को दो हफ़ते में तयार किया है ये देश का पहला हॉस्पिटल है जो कि सिर्फ कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए तैयार किया गया है महिंदरा गुर्प के चेर्मेन आनन्द महिंदरा ने कहा कि उनकी कमपनी बिमारी से निपटने के परियासों को मजबूत करने के लिए अपने निमान एकाईयु में वेंटिलेटर तैयार कर रही है साथ ही उन्होंने कहा कि उनके कलब महिंदरा रिजॉर्ट्स मरीजों की तेखभाल के लिए टेंपररी फैसिलिटी के रूप में इस्तमाल की जा सकते हैं आरंद ने इसके लावे यह भी कहा कि उनकी कंपनी अन्य फैसिलिटीज तैयार करने में सरकार और सिना की पूरी मदद करेगी। महिंद्रा ने मरीजों के लिए अपने रिजॉर्स देने के साथ साथ अपनी पूरी सेल्टी देकर मौनिटरी मदद की बात कही है। विदान्त रिसॉर्स के चेर्मेन अनिल अगरवाल ने कॉरोना वाइरस के खिलाफ लड़ाई के लिए सो करोड रुपे की मदद दी है जिससे सरकार को महामारी से निपटने में मदद मिलेगी। उन्होंने ट्विटर पर कहा कि मैं महामारी से लड़ने के दिशा में सो करोड का युदान कर रहा हूं। टाटा समू ने सभी समू कंपनी वाश्वासन दिया कि मार्च और अपरेल के महीने के लिए वो अपने फुल टाइम और कॉंट्रेक्ट पर काम करने वाले को इस दोरान बिना किसी कड़ोती के सेल्ट देगी। बजाज गुर्प के चेर्मेन राहूल बजाज ने करोना वाइरस से लड़ने के लिए सो करोड रुपे की मदद का ऐलान किया है। कि कमपनी विविन राज्य सरकारों को भी हर संबब मदद देने के लिए पहुच रही है। इसके लाव शराब बनाने वाली ब्रिटिश कमपनी डियाग्यों ने भारत में 15 एकाई को 3 लाख लीटर सेनिटाइजर का प्रोडक्शन करने को कहा है। कमपनी ने 2 मिलियन यूनिट हेंट सेनिटाइजर बनाने के लिए 5 लाख लीटर एक्स्ट्रा न्यूटरल एलकोहल भी दान दिया है। कमपनी भारत में डियाजियो वर्ल्ड क्लास प्रोग्राम से जुड़े बार्टेंडर्स के लिए 3 क्रोड रुपे का हेल्थ इंसोरेंज करवा कर देगी। इसके लावा पुरे भारत में 5 प्रॉब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट्स को 1,50,000 मास्क दान करेगी। हाउस ओफ अनिता डॉंगरे की संस्थाबक यानि डिजाइनर अनिता डॉंगरे ने अपने कारिगरों रिटेलर्स और प्रांट से जुड़े लोगों की सपोर्ट में 1.5 क्रोड रुपे का मेडिकल फंड बनाया है। पेटियम के संस्थाबक विजजे शेकर शर्मा ने अपने जरूरत मंद करमचार्यों की मदद के लिए 2 महीने की सैलरी देने की बात कही है। दो करोड़ रुपे दान दिया है Financial Service और Banking सेक्टर की कंपनी KOTAK महिदरा समू ने अपने करमचारियों तो था उनके परिजनों की Coronavirus संकरमने जांच का खर्चा उठाने की घोशना की है Infosys Foundation की चेर्मेन सुधा मूर्ति ने करनाटक के एक हजार सरकारी High School में Smart Class बनाने के लिए 20 करोड रुपे दान दिये हैं तो दोस्तों भारत के इन अरबबतियों और इन दान करताओं के बारे में आपका क्या कहना है आशा करताओं हमारी ये वीडियो आपको पसंदाई होगी ऐसी ये वीडियो के लिए किसी के साथ नजदी की बना करें कम से कम एक मीटर का फासला रखें और हाथों को बार बार दोते रहें गरम पेपदार्थ, सूप, चाई, कॉफी या गरम पानी आप लगातार पीते रहें और इस कोरोना से लडने में देश की मदद करें और इस कोरोना को इस देश से नस्त नाबूद करने के लिए अपने परियासों को कम न करें जै हिंद जै भारत